चंदुलाल चंद्राकर मेडिकल कॉलेज एवम अस्पताल की करमचारियों की लंबित मांगो को लेकर 25 जून से 1 जुलाई शहीद दिवस तक पड़ाव यात्रा निकाली जाएगे। शहर के सभी चौक चौराहों पर कोस्टर चिपका कर अपना संदेश दिया जा रहा है। जन स्वास्त करमचारी यूनियन 36 गड़ मुक्ती मोर्चा मजदूर कारेकरता समीती के बैनर तले चंदुलाल चंद्राकर मेमोरियल मेडिकल कॉलेज एवम अस्पताल की करमचारियों दौरा लगातार अपनी मांगों को लेकर आंदोलन किया जा रहा है जिस पर अब तक कोई प्रशासन का ध्यान अपनी और आक्रिष्ट करा रहे हैं साथ ही अपनी मांगों को पूरा करने का संदेश दे रहे हैं इसी कड़ी में सोंवार को इन मजदूरो द्वारा दुर्ग के पटेल चौक पर लाओडू स्पीकर से अपनी दुरजशा और शासन प्रशासन से मांग पड़ाओ यात्रा का पोश्टर चस्पा कर रहे हैं इसके साथ ही यह पड़ाओ यात्रा 25 जुन को चंदुलाल चंद्राकर मेमोरियल मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल से निकलेगी और शेहर के आने जगों पर ध्रमन करेगी इस संबंद में जन स्वास्त करमचारी यूनियन 36 गड़ के अध्यक्ष तरादास जहरिया ने अपने तीकी प्रतिक्रिया दी है है कि हम लोग भू खरताल mix euOUT अफर्नाव प्रदल में अमारी बात नहीं सूने जा रही है और अभी पता चला है जटुर्य सेंद्री में अध्या पर Nag אज चड़ कराई जा रही है जब कोई बात अचारे तर्पनिक्त परकारीए है तो हम लोगों ने 25 जून से एक जुलाई तक प्राव यत्रा निकाल रहे हैं और यह प्राव यत्रा गाओं गाओं तक जाएगी गुरूद जामूल छाओनी अलग अलग जगा होते हुए आठ दिन के अंदर पावर होस पहुचेगी और इस आठ दिन के अंदर सरकार हमसे बात नहीं करती है हमारी बात नहीं सुनती है तो हम एक जुलाई को फिर से रेल पात में बैठेंगे और यह सरकार को बताएंगे जनदूलाद चंदराकर मेमोरियल मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल के करमचारियों का लंबे समय से आंदोलन करणा और शासन परशासन का इस वर ध्यान नादेना समस्य परे है बहतर होगा कि शासन पर शासन इस और जल्द से जल्द अपना ध्यान आकरश्ट करे और इसके लिए कोई ठोस कदम उठाए Grand A.C.N. News के लिए दुरुक से नसीम फारुकी की रिपोर्ट